Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हमने दो चैप्टर जो हैं वो complete कर लिए हैं एट्थ क्लास के। तो आप लोग साथ साथ में इनको पढ़ते जाइए, क्योंकि यदि आप मार्केट से बुक भी लेते हैं तो आपका मन नहीं लगेगा इन चैप्टर को पढ़ने में। यहाँ पर आपको बहुत अच्छे तरीके से चैप्टर जो है वो पढ़ाया जा रहा है, बहुत मज़े से इन चीज़ों को समझिए और ध्यान से पढ़ते चलिए। उसके बाद हम हर बार की तरह क्या करते हैं, क्वेश्चन आंसर करते हैं, जिससे कि जो भी चीज़ें रह जाती हैं वो वहाँ पर कवर होती हैं। क्वेश्चन आंसर भी मैं इस तरीके से कराती हूँ कि पूरा चैप्टर ही कवर हो, कुछ भी आपका वहाँ पर बाकी ना रहे। तो यहाँ पर आप लोगों के इन बुक्स को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। RBSE जो पुरानी बुक है उसे आप पढ़ते चलिए, जो नई बुक लगी हुई है स्कूल में NCERT, तो उसमें hamara_rajasthan जो है अलग से बुक चल रही है, उसे हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये जो बुक है कौन सी है, hamara_rajasthan क्लास एट्थ। तो दो चैप्टर हमने पढ़ लिए थे, जिसमें से लास्ट जो चैप्टर है उसमें से एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को इस वीडियो के कमेंट में देना है। क्वेश्चन ध्यान से सुनिए कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान में नीमच में जब विद्रोह हुआ था तो वहां पर नेतृत्व किसने किया था, ठीक है। ध्यान से सुनिए कि नीमच में विद्रोह जो हुआ था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान में, तो उस समय नीमच में किसने नेतृत्व किया था। कमेंट बॉक्स में सभी आंसर देंगे, कोई भी ऐसा नहीं सोचेगा कि इसका आंसर हमें नहीं देना है। हो सकता है आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर थ्री है आधुनिक राजस्थान का निर्माण, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम पढ़ेंगे राजस्थान का एकीकरण किस तरीके से हुआ। आज राजस्थान की जो भौगोलिक और राजनीतिक स्थिति हम देख रहे हैं तो वह कई अथक प्रयासों से देसी रियासतों व रजवाड़ों के विलय के उपरांत अस्तित्व में आई। तो जो भी हम देखते हैं मैप राजस्थान का भौगोलिक दृष्टि से या राजनीतिक दृष्टि से, तो इसके पीछे भी बहुत सारी बातें रही हैं। तो राजस्थान के एकीकरण में बहुत सारे लोगों का अहम रोल रहा है। यहाँ पर प्रजामंडल आंदोलन जो है उसकी अहम जो है भूमिका रहती है। तो राजस्थान एकीकरण की सुगबुगाहट उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो के एक आदेश के उपरांत प्रारंभ हुई। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है ये वायसराय हैं लॉर्ड लिनलिथगो, इनके एक आदेश पर जो है राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। और निर्णय जो है अखिल भारतीय देसी राज्य सेवा परिषद ने एक प्रस्ताव पारित करके यह निर्णय लिया।
जिन रियासतों व ठिकानों की आय 50 लाख रुपए से कम व जनसंख्या 20 लाख से कम हो तो उन्हें पड़ोस के बड़े राज्य में मिला दिया जाएगा। तो यहाँ पर राज्य की बात, राज्य जो है उससे क्या मतलब है? राज्य से मतलब ये नहीं है कि मध्य प्रदेश से या उत्तर प्रदेश से मिला दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि राजस्थान के अंदर की ही बात हो रही है कि जो भी रियासतें हैं, ठिकाने हैं, जिनकी आय 50 लाख रुपए से कम है, जनसंख्या 20 लाख से कम है, तो उन्हें पड़ोस के राज्य से मिला दिया जाएगा। यद्यपि यह कार्य इतना सरल नहीं था, लेकिन किंतु प्रजामंडल आंदोलन द्वारा जन जागृति और एकीकरण की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया गया। तो इस बारे में हम सेवंथ क्लास में ही बात कर चुके हैं, जब हमने प्रजामंडल आंदोलन पढ़ा था कि किस तरीके से लोगों के सहयोग के द्वारा ये चीज जो है सामने निकल कर आती है, जन जागृति जो है लोगों के अंदर पैदा की जाती है और जिस वजह से प्रजामंडल आंदोलन जो है आगे बढ़ता है और राजस्थान की एकीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। 22 मई 1946 के ज्ञापन द्वारा ब्रिटिश सरकार ने देसी रियासतों को एकीकरण की प्रक्रिया शीघ्र पूर्ण करने को कहा। एकीकरण की यह प्रक्रिया जारी थी। इसी दौरान 15 अगस्त 1947 को हमारा देश स्वतंत्र हो गया। स्वतंत्रता के पश्चात सरकार ने एकीकरण प्रक्रिया को प्राथमिकता देते हुए और इसे तेज कर दिया और कहा कि जो प्रक्रिया है इसे पूरा किया जाए। भारत सरकार के रियासती विभाग के निर्णय अनुसार स्वतंत्र भारत में वे ही रियासतें अपना पृथक अस्तित्व रख सकती थी जिनकी न्यूनतम आय कितनी हो, एक करोड़ हो। सालाना जिनकी जो आय हो न्यूनतम एक करोड़ हो और जनसंख्या जो है वो दस लाख या उससे अधिक हो, तो ये अपना एक पृथक अस्तित्व रख सकती हैं। जहां हमने पहले क्या देखा था कि अखिल भारतीय देसी राज्य सेवा परिषद जो है ये निर्णय लेती है कि जो रियासतें जिनकी इनकम जो है पचास लाख रुपए से कम है, बीस लाख से कम जिनकी जनसंख्या है, वो अपना जो है अलग अस्तित्व नहीं रख सकती। उसके लिए जरूरी क्या है कि उनकी न्यूनतम आय एक करोड़ रुपए वार्षिक हो, जनसंख्या दस लाख से अधिक हो, तो वह रियासत जो है वो अपना पृथक अस्तित्व रख सकती है। यदि इनसे कम है तो उन्हें पड़ोस के राज्यों में मिला दिया जाएगा। इस मापदंड के अनुसार राजस्थान में केवल जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और उदयपुर, ये क्या है? राज्य, जो हम बोल रहे हैं राज्य, ठीक है, तो या रियासतें, रियासतें ही स्वतंत्र अस्तित्व रख सकती थी क्योंकि इनकी जनसंख्या जो है दस लाख से भी अधिक थी। किंतु इन रियासतों की जनता एकीकृत राजस्थान में विलय के पक्ष में थी।
प्रजा का नेतृत्व, लेकिन यहाँ की जो जनता थी, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और उदयपुर, ये क्या चाहते थे? ये चाहते थे कि एकीकृत राजस्थान में ये विलय के पक्ष में थे, ठीक है, मिलना चाहते थे, लेकिन इनकी जनसंख्या तो अधिक थी। प्रजा का नेतृत्व प्रजामंडल व अन्य संघों द्वारा किया जा रहा था। देसी रियासतों ने, देसी रियासतों के कई शासकों ने भी विलय के प्रस्ताव का समर्थन किया। तो यहाँ पर सभी जो है समर्थन कर रहे थे। अब देखिए, एकीकरण से पूर्व का राजस्थान। तो एकीकरण से पहले क्या स्थिति थी राजस्थान में? एकीकरण के पूर्व राजस्थान में 19 तो रियासतें थी। जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, बीकानेर, बूंदी, कोटा, धौलपुर, भरतपुर, अलवर, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, झालावाड़, करौली, शाहपुरा, सिरोही, टोंक, जैसलमेर और किशनगढ़। ठीक है, इनमें जो है तीन तो ठिकाने थे, कुशलगढ़, लावा और नीमराणा, और एक केंद्र शासित प्रदेश था अजमेर मेरवाड़ा। तो ध्यान रखें कि एकीकरण से पहले 19 रियासतें सी थी, कौन-कौन सी थी, इनके नाम भी याद रखें, एग्जाम में पूछ लेंगे कि इन चार में से एक जो है इनमें शामिल नहीं होगा। मान लीजिए ऐसे क्वेश्चन जो है वो बना दिया जाए कि 19 रियासतों में इनमें से कौन सी नहीं थी, जिसमें दे दें कि जयपुर, जोधपुर, उदयपुर और नीमराणा। तो ध्यान रखें नीमराणा क्या है, एक ठिकाना था। तो 19 रियासतें थी, तीन ठिकाने थे और एक जो है केंद्र शासित प्रदेश था, कौन, अजमेर मेरवाड़ा। एकीकरण का प्रथम प्रयास कोटा रियासत के शासक महाराव भीम सिंह ने किया। तो सबसे पहला जो प्रयास है किसने किया, कोटा रियासत के शासक महाराव भीम सिंह ने। कोटा के बाद महाराणा मेवाड़ ने 25 से 26 जून 1946 को इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए उदयपुर में राजस्थान, गुजरात, मालवा के कतिपय शासकों का एक सम्मेलन किया। इसी तरह के अन्य सम्मेलन जयपुर में, बूंदी में, कोटा में, झालावाड़ के शासकों ने भी बुलाए। किंतु यह प्रयास उनके निजी हितों के पोषण के ही थे, इसलिए प्रक्रिया पूर्ण नहीं हो सकी। शासकों के समानांतर ही जनता से सीधे जुड़ी संस्थाएँ एवं संगठन भी एकीकरण की प्रक्रिया में सक्रिय रहे। राज्य प्रजा परिषद और प्रजामंडल के प्रयास संपूर्ण राजस्थान को एक इकाई के रूप में गठित कर भारतीय संघ में शामिल करने के लक्ष्य को लेकर जारी थे। तो प्रजामंडल के जो सदस्य थे, जो संस्थाएँ चल रही थी, लोगों के हितों में कार्य कर रही थी, तो वो इसे बहुत अच्छे तरीके से इस चीज को आगे ले जाने के लिए तत्पर थे, ठीक है, ताकि पूरा जो राजस्थान है उसको एक इकाई के रूप में गठित कर और भारतीय संघ में शामिल करने के लक्ष्य को लेकर जारी थे।
तो यहाँ पर किसी भी शासक का जो है स्वार्थ जो है सामने ना आए, इस तरीके से कार्य हो रहा था। उसके बाद देखिए एकीकरण के चरण। राजस्थान का एकीकरण एक जटिल और चुनौतीपूर्ण प्रक्रिया थी। तो देखिए लंबे समय से देसी रियासतें थी, ठिकाने थे, बहुत सारी जो उनकी परंपराएँ थी, जो भी जिस तरीके से उनका शासन चलता था, उनको एक झटके में बदल पाना इतना आसान भी नहीं था, क्योंकि हर क्षेत्र का अपने जो है रीति रिवाज थे, उनकी अलग जो है उनकी शासन व्यवस्था थी, तो उनको एक तरीके का करना जो है वो इतना आसान नहीं था, बहुत ही कठिन कार्य था। दीर्घकाल से अस्तित्व में रही देसी रियासतों एवं ठिकानों को एक ही सामान्य प्रशासनिक व्यवस्था के तहत लाना कठिन कार्य था। तो ये बहुत ही मुश्किल कार्य था कि एक जो है प्रशासनिक व्यवस्था जिसे सभी फॉलो करें। इन रियासतों में जनसंख्या, सामाजिक रीति रिवाज, आर्थिक और राजनीतिक विभिन्नताएँ थी। कुछ रियासतों में परंपरागत पद्धति चल रही थी तो कुछ में आधुनिक शासन के मूल्य प्रचलित हो गए थे। इन सभी क्षेत्रों में एक समान राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था की स्थापना और समग्र रूप से उनका आर्थिक विकास करना, नई सेवाओं की स्थापना, नए नियम बनाना आदि कार्य चुनौतीपूर्ण थे। इन सभी चुनौतियों से लड़ते हुए नवंबर 1956 में आधुनिक राजस्थान के निर्माण का कार्य जो है पूरा किया गया। फिर भी जो एकीकरण की प्रक्रिया है वह पूरी होती है। सात प्रमुख चरणों से गुजरते हुए राजस्थान अपने आधुनिक स्वरूप में आया। एकीकरण के इन सात चरणों को हम दी गई सारणी के द्वारा सरलता से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर जो है एकीकरण के चरण की जो सारणी है वो दी गई है। तो आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आप लोगों के एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पहले भी आए हैं, अब भी आएँगे। तो यहाँ आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देना है। पढ़ते हुए चलिए, बहुत आराम से पढ़िए और उसके बाद जो है जब क्वेश्चन आंसर करेंगे तो ये सभी चीज़ें जो है, जो भी डाउट है आपके क्लियर हो जाएँगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर के साथ। तब तक आप जो भी पढ़ाया गया है उसको ध्यान में रखें और वीडियो बार-बार देखें। यही टाइम है आप लोगों का जब आप लोगों को समय मिल रहा है इन चीज़ों को पढ़ने का। बाद में आप लोग भी परेशान हो जाएँगे कि कैसे इन बुक्स को हम पढ़ें, इतने सारे चैप्टर जो है वो हम कैसे जो है रीड आउट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.